जय हिंद, नमस्कार सभी पेंशन भोगी, पेंशन धारक व हमारे तमाम देश के जितने भी यहाँ पर हमारे रिटायर्ड फौजी भाई है, सभी को राम राम, नमस्कार। सबसे बड़ी खबर लेकर के आ चुका हूँ आज की आप सभी के लिए। जैसा कि आपको पता है यहाँ पर रिजल्ट जो है वो जारी हो चुका है, लेकिन आखिर सरकार कौन बना रहा है, क्योंकि यहाँ पर आपने देखा कि एनडीए ने यहाँ पर मात्र 292 सीट्स यहाँ पर हासिल किए और इंडिया गठबंधन जिसमें कांग्रेस भी शामिल है उसने 234 जो है टोटल यहाँ पर सीट्स जो है कवर किए पूरे इंडिया के अंदर। लेकिन सवाल यही बन रहा है कि अब किसकी सरकार बनेगी, क्योंकि ना ही BJP के पास बहुमत है ना ही कांग्रेस के पास पूरा बहुमत है। यहाँ पर जब अलायंस यानी गठबंधन जो हो रहा है उसके बेसिस पे ही सरकार बनेगी। सबसे मेन जो यहाँ पर आप देख सकते हैं टी जो हमारे टीसीपी के यहाँ पर जो है आ, हमारे टीडीपी के नेता है, अभी उनका यहाँ पर एनडीए में जो है काफ़ी महत्वपूर्ण रोल बन चुका है, क्योंकि वो एनडीए के साथ यहाँ पर BJP के साथ यहाँ पर मिल कर के चुनाव लड़े। और हमारे दूसरा जो है वो है जेडीयू यानी कि नीतीश कुमार, जिसके ऊपर भी जो है यहाँ पर सीट्स उनके पास भी ज़्यादा है। और ये दोनों अगर एनडीए से निकल करके इंडिया गठबंधन में जाएंगे तो यहाँ पर पूरा का पूरा सरकार बदल जाएगा। या तो कांग्रेस की सरकार आ सकती है या तो BJP की। अभी भी ये कहना तय नहीं है जब तक यहाँ पर पूरा का पूरा जो है शपथ वाला समय शुरू नहीं हो जाता, क्योंकि यहाँ पर बहुत लोग बोल रहे हैं कि नीतीश को भी प्रधानमंत्री बनना चाहिए, वो भी चाहते थे, बहुत बार आपने देखा होगा कि नीतीश कुमार जो है प्रधानमंत्री बनना चाहते थे, इसलिए 2019 में वो अलग होकर के लड़े भी थे। तो यहाँ पर जो है नीतीश कुमार और जो टीडीपी है, यहाँ पर इन दोनों का अगर यहाँ पर जो है इंडिया में चले गए तो सरकार बन जाएगी इंडिया गठबंधन की, लेकिन अगर वो एनडीए में रह गए तो फिर BJP की सरकार बन जाएगी। तो आपको क्या लगता है किसकी सरकार बननी चाहिए, किसको PM बनना चाहिए, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।